चलो गई सुनो अपना इस चैप्टर के अंदर में ली क्या क्या हो चुका है अभी तक मेरे क्याल से मैंने आप लोग को पांच चीज़े पढ़ा हैं इस चैप्टर के अंदर हम लोग ने स्टार्ट किया था कि उसके लिए मैंने दो चीज़े किया अमाउंट का मतलब क्या होता है और बहुत चीज़े उसके अंदर आई थी तर्फ फिर मैंने यो क्यू का थेरी स्टार्ट किया यो क्यू का दो साइडी टॉपिक्स वर और एस एन ऑप्टिमम कैश बालंस ही रही वो जाने दो चरू उसके बाद हम लोग ने स्टार्ट किया री ओर्डर लेवल वाले फंड दे डाट इस वेंग दो अर्ड हम लोग ने उसके बाद आज मेरे ख्याल से वह पिछले पाट क यह किया था और फिर उसके ऊपर एक कोशिण जो किया ताकि यू फाइंड आउट की प्रॉब्लम क्या है अभी अपना यह जो नेक्स्ट पाट है यह क्या है इस अल अबाट ट्राइं टू प्रिपेर अकांट इस आ वेरी सिंपल स्टाफ स्टॉक कंट्रोल करने के लिए वी मैंने फर्स लेक्चर के नदब बोला था स्टोर्स लेजर कंट्रोल अकांट वैसे तो ऐसे मिंटेन होता है इन यूज्वल मैनर यहां पर आ जाएगा टू बालेंस ब्रॉट डाउन स्टोर्स लेजर कंट्रोल अकांट बोले तो रॉम अटियल्स अकांट एक चीज हमेशा याद रखना ओकी इस ओल स्मॉल लिटल थिंग्स बट यूज शूड भी नुए तुम लोग अकाडमिक्स बहुत जादा करते हो प्राक्टिकल लाइफ हो नहीं करते हो अल बुक्स अफ अपकांट्स अर अल्वीज मिंटेंड बाय और अकांट्स अपार्टमेंट कई लोग अकांट्स अपार्टमेंट को फणाइन बीज बोल देते हैं बट अल्वीज मिंटेंड बाय देमों नी एन सल्स अकांट इस अप्सेप्शिप्शिन अवरी अकांट इस मिंटेंड बाय तो रोम अटीर्स का ओपनिंग स्टॉक उसके बाद रोम अटीर्स और परचेज हो ज अगर सिर्फ अकांट ऐसे ही बनाओ गे था तो यह अमांट होएगा यह अमांट होएगा तो आपने को ना क्वांटिटी के बारे में वह नहीं पता चलेगा तो हम लोगों ने क्या करना स्टार्ट किया इसी SLC account हो न, हम लोगा ने सोचा, थोड़ा सा detailed बनादेते हैं, कैसी? एक यहाँ पर date का column अलग से बनाएंगे, एक यहाँ पर receipts का column बनादेंगे, एक यहाँ पर issues का column बनादेंगे, और एक यहाँ पर balance का column बनादेंगे, हर एक के अंदर 3 columns बनाएंगे quantity, rate, amount, quantity, rate, amount, quantity, rate, amount जब भी raw materials purchase करेंगे तो इधर लिखेंगे जब भी raw materials issue करेंगे तो इधर लिखेंगे and balance is always the balancing figure okay that is receipts minus issues और ये जो issues का rate है न this will be determined by your method method बोले तो FIFO, LIFO, weighted average, those kind of method तो in real life नमलब में बहुत बार जब भी 11-12 के अंदर I used to be listening to these words वो मेरे दिमाग के अंदर वो रहे गई which I want to be clarifying to you all ताकि तुमारे दिमाग में वो ना रहे याद रखना FIFO, LIFO, etc. whichever methods you all have heard you all might have heard that these are methods for stock valuation have you all heard that these are methods for stock valuation but actually these are not methods for stock valuation these are the methods for pricing the issues balance is always the balancing figure FIFO, LIFO से न ये वाला rate नहीं पता चलता बिटा FIFO, LIFO से पता चलता है at what rate you will issue the raw materials your raw material का stock is always your balancing figure तुमको समझा जो मैंने बुला FIFO, LIFO से तेरको इसका rate नहीं पता चलेगा बिटा तेरको FIFO, LIFO से किसका rate पता चलेगा? issues का so if the person who has made the questions is an intelligent person is a knowledgeable person he will always say follow FIFO method for pricing the issues okay क्योंकि in real life FIFO, LIFO tells you at what rate to issue the things balance is always the balancing figure बाकी चीज़ें आप लोगो मैं sums के अंदर मेरे कहाल से वो समझा दूँगा ठीक है? तो हम लोग start कर लेते हैं यह बहुत easy question है अभी अपने को ऐसे दो question को करने हैं इसा super simple questions ओके पढ़ेंगे सब्सक्राइब कीज़ four students Fatima, Lobo, Manish, Nishant are equal partners in a joint venture which involves them on part-time basis in manufacturing and selling goods for manufacturing they need certain type of raw material ठीक है? the transactions for six months ended 30th of September are stated below ठीक है? you have to assume that purchases of the unit cost were made at the beginning of each month okay and the issues were made at the end of each month आपको assume क्या करने का है कि ना purchases जो हुआ महीने के first day पर हुआ और जो issues हुआ वो last day हुआ यह आपको इसलिए वो बोला हुआ है क्योंकि ना उन लोग ने तुम लोग को transactions का date नहीं दिया हुआ तो यह लोग क्या बोलता है कि purchases कौन से दिन पर हुआ? first day पर और जो issues है वो कौन से दिन पर हुआ? last day ताकि you don't think about the dates much in October four student partners held a meeting to review their financial position and to share out the profits but there was a disagreement because each partner priced the issues on a different basis Fatima followed FIFO Lobo followed LIFO Manish had followed weighted average Nishant had used weighted average basing his weighted average on whole of six months purchases अगर मैं तुमको ये वाला कोशन नहीं भी कर रहा हूँ ना सिवाए निशान्त के तुम लोग सारा का सारा काम कर पाऊगे मेरे असाब से you are required to show the records which each student kept of the transactions record बोले तो all purchases, all issues are tracked in SLC account तो हम लोग SLC account ही बनाने बाले है चार बार अभी तुम लोग क्या करना सुनो सुनो तुमको थोड़ा सा बुरा लग सकता है based upon whatever I will be doing लेकिन कोई option नहीं है stores ledger control account bracket के अंदर we all will write down that is FIFO followed by Fatima फिर्स वाल जबी format बना रहे ये वाला format वो बनाना with all these columns for 3 4th of the side ठीक है for 3 4th of the side फिर उसके बाद तो 1 4th page वो बच जाएगा वो छोड़ी देना next page पे again exactly the same format but it will be LEFO followed by LOBO ठीक है फिर उसके बाद 3rd और 4th page पे ना तुम लोग बस ऐसा format बना लेना for half of page ठीक है आगे कुछ लिखना मत वो हम लोग एकठे वो लिखी डालेंगे ठीक है जो scale use करना है फटा फट करो मैं तुमको 5 minute का time दे रहा हूँ formatting के लिए ठीक है तुम लोग सिर्फ formatting जो है इतने time के अंदर वो खतम करो तुमको बुर्या लगेगा क्योंकि मैं तो copy paste ही करेगा झालेंगे करेगा झाल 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 आप चारो बना लो फीफो लीफो बेटे आवरेच और चौथा बाला भी आप मेड और पोर ओनी एक सगना चेंज दो व्यू दावी बेटर रहू मैंने तो चारो बना के रखे हैं भाई गॉड अभी तुमको कुछ दिखाई देगा या नहीं है आम नॉट अबेर वो वो ही है बिटा बस मैंने नाम उपर का तो वो बदला है फीफो बाई फातिमा लीफो बाई लोबो वाम बाई मनीश और चौथा वाला इल से दाट आप्टर सम्टाइब हां फॉर्स टू थी फोथ फोथ पच्छ आप टू अए बूला यार वो फॉर्स टू थी फोथ अफ टू आप्टू अप्स आप्स आप्स आप मेरे ख्याल से तुमको दो मिनट और जाएगा मेरे को इसा लगता है वो रिमारकेबल के अंदर यह वाला फीचर है। किसे ने ब्रेक के अंदर सर्च किया रिमारकेबल प्रॉड़क्त किसी ने तो किया रहेगा वह अच्छा चीज था इसका नाम बहुत अच्छा है, मार्क, you know, they put that particular thing in middle आहां, but out of all those products, this is the closest to the paper this is closest to the paper ka feeling that people want to be having I had seen that in 2018 only when I had gone, it's nice to write, it gives you that feeling of paper चलो, सुनो मेरी बात, देखो अभी अगर वो नहीं हुआ, प्लीज थोड़ी देर के बात करना, that's all fine अगर first two formats भी हैं बराबर से, so that's all fine जो बाकी है, अगर कोई काम जल्दी हो जाएगा, तो तब ही कर लेना, ठीक है, चलो सुनो transaction से हम लोग start करने है हर मन्त का तुमको क्या क्या data दिया हुए, purchases दिया हुए, unit cost दिया हुए, और issues दिया हुए purchases will happen on the first day, issues will happen on the last day तो start कर लेते हैं April, तो यहाँ पे लिखिए अगर first April लिखना है, तो भी चलेगा, अगर first number नहीं लिखने का है, that's all अगर first day already कोई opening stock था, तो आप लोग यहाँ पे लिख देना, ठीक है, अब यहाँ पर तो वो नहीं दिया हुए, तो directly purchases से start पर लेते हैं, 1000 at the rate of 1, अगर चाहो किदर ना किदर, अगर वो लिखने का मन है, तो यहाँ पे you can just put a dollar sign everywhere, जिदर amount है, ठीक है, तो 1000 at the rate of 1, 1000, बस मेर एक rule follow करना, उससे we will try to ensure कि अपने से गलती ना हो, हर transaction के बाद मेरे को balance चाहिए, हर transaction के बाद, ठीक है, तो अभी तक एक ही चीज है, तो balance के अंदर भी यही आ जाएगा, 1000 at the rate of 1, 1000, और यह चीजे बहुत simple हैं, please catch up your speed now, अच्छा, 30th April को issues हुआ 500 unit का, तो April ही चल रहा है, तो अभी month नहीं लिखरा, तो let's issue 500, 500 in this particular case, you will issue based upon FIFO method, अगर दुनिया में एक ही चीज होती है, तो बेटा फिर FIFO, लीफो किदर आता भी नहीं है, अभी तक तो मेरे पास एक ही किसम का stock है, at the rate of 1, तो भाई फिर 1 के अंदर से ले ले, तो 500 at the rate of 1, 500, अच्छा, 1000 के अंदर से 500 चले गए, तो भाई कितने बच गए यार, 500, at the rate of 1, 500, बस April खतम में, में 500 unit खरीदा at the rate of 1.2, 500 units at the rate of 1.2, 600, तो अभी ना मेरे पास 2 lot हो जाएंगे, एक पहले वाला जो था, अगर चाहो तो किसी को अगर अजीव वो लगता है तो, हर transaction के बाद, हर date के बाद, you can make a line also, वो तो अभी मेरे पास 2 lot हो जाएंगे, एक जो पहले था, जो पहले खरीदा, प्लीज वो आप पहले लिखो, 500 at the rate of 1, 500, और एक जो अभी अभी, 500 at the rate of 1.2, 600, फिर उसके बाद, issue वाज 750 का, शायद यहां से अपना method will start to show some effect, first in, first out, जो पहले खरीदा, उसको पहले निकालो, त 1 के 1.2 वाला, 1 वाला, तो 700 unit issue करने है न, उसके नैसे 500 पहले बाले lot के अंदर से जाएंगे, 200 जो हैं, वो second lot के अंदर से जाएंगे, आचा, तो यह 500 पूरा खतम हो गया, और यह 500 के अंदर से 200 खतम हो गये, तो अपने पास बेटा बच कितने गए, 500 at the, sorry, सोरी, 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 तो बच कितने गए, 250 at the rate of 1.2, 300, जून, जून किया न, हजार unit खरीदे, at the rate of 1,000, तो यह वे पास दो lot हो जाएंगे, एक पहले वाला, और एक अबी वाला, अच्छा, जून के अंदर न, बेटा कोई issues नहीं है, तो जाने तो जून का मिना खतम, जुलाए के अंदर कोई purchases नहीं है, लेकिन जुलाए के अंदर issues है, 600 का, तो जुलाए issues है, 600 का, उसके हैंसे 250 यहां से उठा लेता हूं, 250 अधर रेट वान पॉइंट टू, 300, बाकी 350 इदर से उठा लेता हूं, तो 600 हो जाएगा, 350 अधर रेट वान, 350, अच्छा, बेटा बच कितना जाएगा, इसके अंदर से 300, चला गया, तो बच गया, 650 अधर रेट वान, 650, आच्छा, जुलाई हो गया, उसके बाद, और एगस्ट, ओगस्ट का न पान सो यूनिट खरीदे, आद रेट वान पॉइंट टू, 500 यूनिट आद रेट वान पॉइंट वान पॉइंट टू, तो टोटल इटा प्लीज, ओके ये के शाड़े छेसो वाला लॉट था, पहले लिख दो और उसके बाद 500 at the rate of 1.2 600 लिख दो फिर उसके बाद august के अंदर 600 unit issue हुआ I guess first lot के अंदर से issue कर देगा तो बहुत हो जाएगा 650 at the rate of 1 650 खताम ना मेरे कहाल से तो बच जाएगा 500 at the rate of 1.2 600 सिर्फ second lot ही बच जाएगा आगे September 500 units खरीदा at the rate of 1.3 500 units at the rate of 1.3 650 तो अभी आपके पास दो lot हो जाएगे एक पहले बाला और एक जो अभी खरीदा last transaction 600 unit issue किया तो पहले में से तू 500 निकाल ले और 100 जो है इदर से निकाल ले 500 के अंदर से 100 निकल गया तो बच गया 400 at the rate of 1.3 520 अच्छा all over सुनो towards the end ना ये बाला काम exams के ने time मिला तो कर लेना नहीं मिला तो छोड़ देना total of the receipts का quantity receipts का amount issues का quantity issues का amount three five zero zero three eight five zero three one zero zero ये कितना अधर विड़ा three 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 zero आता है I'm not very sure ठीक अच्छा सुनो एक चीज अगर सोचो तो टैली हो जाएगा closing stock will be opening stock जो नहीं था plus receipts minus issues quantity के तौर पर भी टैली होगा amount के तौर पर भी टैली होगा closing stock will be equal to opening stock जो नहीं था plus receipts minus issues चीज़ें सुनो मेरा fifo method खतम हो गया same question तुम लोग leafo method से start कर रहे हो सब लोग कर लोगे leafo method अच्छा एक line बोलता हूं बीच में न वो वला line शायद आएगा दोनों में से जो मैं बोलने बाला हूं कुछ भी कर ले न answer तुमारा same ही रहेगा अगर दो lot होएंगे जिनका rate same होएगा और वो आगे पीछे होएंगे ठीक है अगर वो आगे पीछे होएंगे तो उनको merge कर दोगे तो भी चलेगा अलग लग रखोगे तो भी चलेगा अंसर तुमारा same ही आएगा ठीक है यह चीज तुम लोग leafo method start कर लो तुम लोग को समझ में आ जाएगा ठीक है तुमारे पास in all चार मिनिट हैं खतम करो तुम लोग format तो बना हुआ है I'm showing you all the question खतम करो खतम करो झाल तुम लोग को वो line समझा मैंने क्यों बोला था बीच में वन रूपी वाला lot आएगा जो आगे पीछे है merge करेगा तो भी चलेगा अलग रखेगा तो भी चलेगा end के अनो तुमारा answer कुछ ऐसा आना चाहिए 400 at the rate of one 400 वो दो lots के तौर पर भी आ सकता है 200 और 1500 शायद अगर अलग अलग रखा होएगा तो merge किया रहेगा तो ऐसे ही आ जाएगा ठीक है तुमको एक मिनट और दे रहा हूँ जिन लोगा नहीं हुआ प्लीज खतम करो उसके बाद वीडेट आवरिज चाट कर लेता हूँ चलो सुनो स्टार्ट कर लेता हूँ विद योर थर्ड में थर्ड अच्छा सुनो अगर तुमारा answer किसी ने अगर merge नहीं किया तो ऐसे आया रहेगा शायद ओके I don't know the order लेंग कुछ ऐसे वो आया रहेगा कई लोग का शायद answer वो ऐसे आ रहेगा अगर ऐसे आयना तो एक बार बज़रा टोटल मार देना चार सो चार सो ठीक है यह last जे का जो टोटल होएगा वो कर देना अगर merge किया रहेगा तो वैसे भी कुछ वैसे आ रहेगा obviously यह वाली figure तो same ही रहती है बिटा जिन लोगों ने पागलों की तरह फिर से टोटल किया तो वो लोग पागली है मतलब इसका भी टोटल हमेशा same ही रहेगा obviously this is the only thing that will start to be getting changed अगर किसे ने यह वाला चीज किया वैसे it is not required only 3,4,5,0 आएगा ठीक है चलो सुनो अभी weighted average मैं third सब लोग मैं को वैसी जरा बोलो ना I honestly don't know यह वाला चीज तुम लोग ने कभी पहले वो किया हुआ है हाँ कभी ना कभी शायद life life के अंदर वो किया रहेगा let's try to speed up the work okay so this is VAM weighted average method जिन लोग ने वो नहीं लिखा you all can write it VAM so let's start weighted average method कैसे काम करता है मैं तुमको कुछ ऐसे बोल सकता हूँ जब भी परचेज करते हो नया weighted average cost निकालो उसके बाद जब तक next time purchase नहीं करते उस intermediate period के अंदर issue everything at that weighted average cost जब भी नया weighted average cost जब भी नया purchases नया weighted average cost उसके बाद जब तक next time परचेज नहीं करते everything will be issued at that weighted average cost रोड नहीं ठीक है so with this let's try to do the things तो start कर लेते हैं हम लोग same question है यार वो तीसरी बार कर रहे हैं लिखो ज़रा April तो 1000 unit at the rate of 1000 अभी दख तो एक ही चीज है 1000 at the rate of 1000 अगे issues 500 unit issue किया 500 unit अभी तक तो एक ही lot है बिटा 500 अच्छा सुनो कई चीज़े जो मैं बोलता हूँ वो करना reason तुम लोग को थोड़ी दिर में पता चल जाएगा 1000 minus 500 balance ऐसी निकालना 500 उसके बाद 1000 minus 500 balance ऐसी निकालना 500 ये वाला rate मेरे को भी मालूम है कि 1 रूपी आएगा obviously ओके लेकिन लिखना नहीं क्यों थोड़ी दिर के बाद में 500 unit purchase at the rate of 1.2 600 जब भी नया purchase करोगे नया rate average cost निकाल लेना rate average cost कैसे मिलेगा पहले 500 था अभी 500 हुआ और total कितना हो गया 1000 पहले 500 रुपे का stock था अभी 600 रुपे का stock और खरीदा total कितना हो गया 1100 rate average cost कैसे मिलेगा बोलो divide ना 1100 upon 1000 कितना आजएगा बेटा 1.1 उसके बाद जब तक next time purchase नहीं करते issue everything at that 1.1 हो नहीं ठीक है तो में के अंदर 7500 unit issue किया ना बेटा 750 add rate of 1.1 825 balance निकालने के लिए ऐसी करो 1000 minus 750 250 1100 minus 825 275 मेरे को भी मालूम है यह वाला rate अगर divide करोगे 1.1 ही आता है चलो मैं तुमको logic भी बोल देता हूं क्यों 1.1 आता है जो तुमारे पास था वो 1.1 परी था जो issue किया वो भी 1.1 परी किया तो जो बचेगा वो भी तो 1.1 परी बचेगा ना तुमारा ओके लेकिन लिखना नहीं दे रीजन अफटर 3 months 3 months of this question ना प्लीज ओकी नौट 3 months अगे May June June तो 1000 unit at the rate of 1 नया पर्चेश तो नया वेड़े अबरीज कॉस्स नया वेड़े अबरीज कॉस्स कैसे मिलेगा इस प्लस दिस 1250 फिर उसके बाद दिस प्लस दिस 1275 1275 डिवाइड बैर 1250 1.02 June के अंदर इशू नहीं है July के ना पर्चेश नहीं है July के ना 600 unit issue हुआ at the rate of 1.02 612 balance निकालने के लिए this minus this 650 balance निकालने के लिए this minus this 663 बस मैंको मालू मैं divide करोगे 1.02 या आएगा लेकिन लिखना मत reason अकले महीने में बताता है एक सेके ना ये जुलाए था मैंने मन्द नहीं लिखा था उसके बाद आउगस्ट 500 unit खरीदे है दरीटा 1.2 600 आच्छा निया पर चेस तो निया वेरेड आबरेज कोस्ट साड़े 600 प्लस 500 1150 1263 divide जरा करो सब लोग 1263 divided by 1150 या आजाता है 1.09826 अच्छा एक सेंट अभी एक कॉल तुमको लेने का है do you want to round it off or not अभी तुमारे बदले में I will take that call let's round it off यार वना बहुत छुक्ता पैसा बगेरा वो लेना पड़ेगा जरा तुमारे कैल्सी पर जो answer है उसको round off करो up to two decimals answer कितना आएगा बटा 1.10 यह जो 1.10 आया ना इसकी ओपर एक asterisk दालो because we will write down that we have rounded it off ठीक है अच्छा रहेगा तो बाद में वो लिखेंगे सुनो अभी ऑगस्ट का issue जो है साड़े 600 का है साड़े 600 unit add the rate of 1.1715 सुनो क्या है ना एक बार तुम लोग ने rounding off start कर दिया आना फिर तुमको समझ में आएगा कि मैं यह बाला rate कभी क्यों नहीं लिखता था अभी तुम्हारे पास balance निकालने के लिए एक ही option है this minus this करना तो 500 आएंगा उसके बाद घोंचू की तरह इधर 1.1 लिखके यह 550 मत लिखना तुमारा account ही टाली नहीं होएगा तुमको समझा जो मैं बुला तुम लोग को अभी एक ही काम करना पड़ेगा and that particular thing is 1263 minus in this case 715 जरा यह subtract करो 548 ओके तुमको समझा कि वो exactly 1.1 अभी नहीं आएगा क्योंकि ना you have started the rounding of thing ना जरा वो सोचो ना जो तुमारे पास था technically वो 1.09826 पर था लेकिन आप लोग ने उसको 1.1 वो लिख भिया वो अलाग बात है लेकिन technically वो 1.09826 पर ही है और जो तुम लोग ने issue किया ना वो 1.1 पर ही किया तो अभी जो तुमारा balancing figure वाला जो rate है ना वो कुछ अजीब बन जाएगा तुम को समझ में आता है क्या बोलता है मैं तो इसके लिए नाम में वो जंजट के नरी नहीं पड़ता कभी ताकि वो वाले doubts ही तुमारे दिमाग के अंदर वो ना आएं I don't try to write down those particular figures हो नहीं वना जादा complication होता है यार ठीक है तो ये हो गया august उसके बाद september अच्छा September के अंदर 500 unit खरीदा है अधर रेट आफ 1.3650 टोटल मार 1000 टोटल मार 1198 1.198 अभी 2 decimal से round off करेंगे तो फिर आप लोग यहाँ पर 1.20 ही लिख लो और उसके उपर आइस्टरिक दाल ले बिटा September के अंदर इशू तेरा 600 unit का है तो 600 है अधर रेट आफ 1.2720 balance 400 सब्ट्रैक करके balance निकालना मिर को बता देना 4.78 यह टोटल तो आपके सेम ही रहेंगे बस issues का टोटल फिर से निकाल लो पिर से एंदर मिर को एंदर रावपके से निकाल को खेंगे यह देख लेना वेरिट आपरेज कॉस अस बीन राउंड़ेट अफ टू डेसिंट हो गया सब लोगा चलो सुनो अभी यह जो लास वाला मेथट है ना शायद तुम लोग फर्स टाइम कर रहा होगा लेकिन मेरे क्याल से कोई जादा मुश्किल नहीं होने मली है देखो निशान्त हैड यूज वेटेड अवरेज ओके वेडे अवरेज तो आता है अपने को बट बेसिंग लोग नॉर्मल वेडेड अवरेज मेथद जो अभी अभी किया ना वह कैसे किया सर हर purchase के बाद varied average निकालो ये एक निया method है क्या करो हर purchase के बाद मत निकालो उन लोग ने बोला हम लोग 6 मीने का period इकठा करेंगे और उसके बाद इकठा इकठा इस निकाल लेंगे में को जरा बोलो तुम लोग अपना कोई भी account देख लो अभी तक तीन accounts बनाएं में को जरा बोलो if I ever ask you let's compute weighted average cost for six months purchases तो में को बोलो your weighted average cost for six months answer मत बोलना में को बोलो कैसे compute होगा 3850 divided by 3500 नो अगर 6 महिने के लिए निकालने का है तो 6 महिने के अंदर इतना purchases किया और इतना units करीदा तो ये सबका total we all will do क्योंकि जो भी method हो भाई ये वाले numbers तो same ही रहने वाले हैं तो एक काम पहले जरा करो चौते method के अंदर में को तकरीबन half side ही चाहिए तो half side के बाद you all can write down weighted average cost for six months is equal to 3850 divided by 3500 is equal to 1.1 अभी ये question ही almost अपने लेना it'll become too simple whenever you will issue in these six months no you issue at what rate बेटा 1.1 तो यहाँ पर ना यहाँ पर हमेशा एक ही rate आने वाला है that rate will be कितना यार 1.1 whenever you issue in these six months you issue at 1.1 only the job is over तुम लोग ने title चाहिए पूरा वो नहीं दिया अभी वो title वो देना लिखो periodic VAM six months निशान्त उसको मैंने प्यार से निशी बोला है मेर पास उतना वो जगा नहीं था sorry जेंडर बदल या बचार बन देगा लिख देना periodic weighted average method periodic VAM six months क्योंकि six months के लिए compute करेंगे आगे निशान्त होता है depends upon the company आपे मगजबारी बहुत कम होता है especially if a company is going to be purchasing a lot no these methods are far more easier क्योंकि you only need to be computing weighted average cost once बस that's it okay सुनो अभी same question अभी मैं कित्ती बार करूँ है चलो करना तो पड़ेगा लिखो April 1000 मिरको याद हो चुका है question अभी either rate of one 1000 सुनो यहाँ पे लिखना 1000 amount के अंदर लिखना 1000 rate अभी लिखने कहीं अभी rate क्यों नहीं लिखनेगा तुमको भी strike होएगा दो मिनिट के बाद सुनो issues 500 unit issue किया at the rate of 1.1 यह कितना आ जाएगा 550 यह rate obviously इदर से आया और अब मैं बात भी नहीं करेगा directly whenever in this particular case you have to issue take the rate as 1.1 काम खतम हो गया ठीक है अब मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनो a piece 1000 minus 500 यह कितना आ जाएगा 500 1000 minus 550 यह वाला जो balance का amount है कितना आ जाएगा 450 आज देखो मैं तुमको एक चीज़ वो बोलता हूँ एक काम वो करीदो ना यहां पे एक ऐसा सांप मार दो तो मार दिया सौंप को सुनो मेरी बात अभी को बुद्द सर इधर rate का column आपने क्यों बनवाया ऐसी लेकिन उसका कोई use नहीं है वो दो सर क्यों use नहीं है आप compute तो कर लो ना आप यहां पे लिख लो 450 अपन 500 सर मेरे कैल सी पर answer 0.9 आता है लेकिन 0.9 लिख कर मैं करूं क्या क्योंकि next time जब मैं issue करूंगा I will still issue at 1.1 तो फालतु में rate निकाल के क्यों time pass करें यार ओके बस मैं अभी last transaction कर रहा हूं तुम लोग उसके बाद ये वाला method खतम करना यहां पे लिखो में 500 unit purchase हुआ at the rate of 1.2 600 अब से एक simple rule to finish off this entire thing जब भी purchase करोगे add it जब भी issue करोगे subtract it तो 500 500 add किया हजार साड़े 400 600 add किया 1050 अभी में के अंदर issue कर लेना 750 जब भी issue करोगे 1.1 825 subtract कर लो और अभी please continue करो मेरे को कुछ बताने की कोई जरूत नहीं है तीन मिनट दे रहा हूं खतम करो totals वगेरा सब कर लेना कोईशन दिखा रहा हूं आंसर आ गया 440 गाना चीए था जिन लोगा हो गया ना मेरे उपर एक ऐसान करो कोईशन नमबर 45 के लिए भी ना तुम लोग वैसा एक format बना लो for 3 4th of the side ठीक है टाइटल वगेरा वी विल गिव इन सम टाइम तुम लोग format बना लो हाँ सिर्फ एक ही format for 3 4th of the side 3 4 sides नहीं है प्लीज 3 4th of a side टाइटल मैं देता हूं यौल finish it off मतलब तुम लोग वो format बना लो तुमारा answer जो आएगा वो 440 आएगा 400 440 तुम लोग एक मिनिट के लिए वो रुको ना मैंने जबी question start किया था ना मेरको शुरू से मालूम था कि answer 440 आएगा obviously कोई सोच सकता है sir you have solved the question before no I use brains देखो जरा मेंको शुरू से answer वो कैसे मालूम था overall you are purchasing 3500 units at the rate of 1.13850 यह 1.1 यही वाला है ना जो हम लोग ने निकाला in this entire year मलब in these entire six months whenever you are issuing any unit you are issuing at what rate 1.1 तो तुमको समझेगा जो है वो भी 1.1 की उपर ही है जो issue किया वो भी 1.1 की उपर ही रहेगा आगे कोई कुछ बोलेगा तो जो बचेगा वो भी 1.1 की उपर ही रहेगा ना so 400 units at the rate of 1.1 440 वैसे भी आ जाता है लेकर आपको accounts बनाना पड़ेगा समने बोला वा था you have to show the records इसके ले किया हां हां तुम लोग next question के लिए तो वो format बनाऊ ना एक मिनुट एक जो एक सेट एक्ट आपको इसका आपको स्टार्ट करों चलो सुनो मिरी बाद देखो नव देखो नहीं नथिंग निव नेक्स कोस्टिन except in this case base stock यह buffer stock will also be coming पढ़ लेते हैं then I'll see that from the following information prepare stores ledger account assuming 100 units as base stock and following FIFO method अभी कई companies have a policy to maintain some stock as buffer stock हम लोगों ने किया भी हुआ है तो उनको ऐसे लगता है कि 100 units से कम अपना stock कभी भी ने जाना चाहिए अभी यह चीज़ अगर उनको अपने books of accounts के अंदर भी दिखाना है then we have a method for it okay that time some people call that particular thing as base stock method but accompanied by FIFO method इसका मतलब क्या है अगर आपको यह base stock method follow करना है तो जब आफ first time 500 unit purchase करोगे ना first time आप लोग उसको दो lots के ने divide कर देना 100 units base stock and 400 unit normal stock ठीक है जो भी FIFO लीफो अपलाई करने का है ना 400 को अपलाई करते रहना 100 को touch नहीं करने का वो वैसे ही चलता रहेगा लेकिन module के अंदर जो एक चीज नहीं है that I'll have to try to tell you जरा वो सोचो ना suppose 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 just like that okay I'm not talking of this particular question suppose 500 unit हम लोग ने खरीदे ठीक है उसको मैंने 200 के ने divide कर दिया 100 base stock 400 जो है वो normal stock ठीक है उसके बाद demand आया से 200 unit का तो 200 इसके अंदर से चला गया ठीक है तो मैंको बोलो अभी तक base stock touch हुआ नहीं ठीक है और अभी ना इसका तुमारे एक ऐसा confusion दूर करूँगा जो बहुत लोग के दिमाग में पता नहीं पिछले 3-4 सालों से शायद वो भरा हुआ हुएगा because of might be accounts that you all have learned अच्छा उसके बाद ना 125 unit का odd demand आया from the factory में को बोलो अभी तक buffer stock use करने की जरू होता है नहीं तो अभी तक 325 यूज हो गए उसके बाद ना 100 unit का और demand आया ठीक है कहनी से 100 में से 75 तो regular stock के अंदर है ना मेरे पस ठीक है अभी मेरे को जरा बोलो 25 unit का और demand है बराबर में को बोलो what is more important to continue the production or to maintain 100 units as buffer stock what is more important in life continue तुने stock का क्या अचार डालना है okay you have purchased the stock for bloody using it in your production तो वो तो काम कर तू problem is not that you will not use it everybody knows यार you also told the correct thing only that you all will use it okay problem is if you use 25 units out of this तो में को बोलो इसके अंदर से कितने बच जाएंगे 75 अभी इसके बाद क्या करने का उसके लिए दुनिया के अंदर कोई rule नहीं है I can tell you two options although I say ये वाला चीज नहीं पूछेगा क्योंकि उनके दिमाग में ये दोनों में से कुछ option नहीं आता ठीक है वो लोग ने ऐसा कोई question भी आस तक नहीं पूछा अभी इसके बाद दो option है ठीक है it's only that now buffer stock will be 75 ठीक है बना कोई बोल सकता है नहीं sir 100 units तो चाहिए चाहिए चलो ठीक है 100 units अगरते को चाहिए चाहिए तो एकाम जरा कर जब next time purchase करेगा ना उसके ऐसे 25 units इदर दाल देना इसको 100 का complete कर देना और बाकी जो है will become the regular stock and then continue as a base stock is 100 only तुमको समझा these are the two options that are there ICA के exam के नहीं ये वाला कभी situation ही नहीं आएगा कि तुमको base stock के अंदर से कुछ भी use करने की जरूत पड़ा one in a billion chance अगर कभी आ गया you all know what is to be done दोनों में से एक option जो है वो कर लेना ना मैं इसके लिए कोई note दूँगा क्योंकि मेरे को मालूम है ICA ये वाला चीज नहीं पूचने वाला है so I will not go into much kind of debt ठीक है और एक चीज़ सुनो when I say no 100 units is buffer stock some people try to be thinking सर एक तिजोरी लेगा उसके ने 100 unit रग देगा कभी नहीं निकालेगा जब तक पेटा stock सड जाएगा खराब हो जाएगा when we try to be saying no 100 units as is buffer stock we don't say that these 100 units are only the buffer stock बेटा वो 100 भी rotate होता जाएगा मैं एक लाइन बोलता हूँ जिसका मतलब mostly किसी को समझ भी नहीं आता whenever I say the first time FIFO, LIFO, no all these are methods for stock valuation they are not ways to do business किसी को नहीं समझा मैंने इसलिए वो बोला था सुनो suppose for a small example कोई एक fruit वाला है जो ना apple बीचता है ये पहिला apple ये दूसरा apple ये तीसरा apple ये चौथा apple ये पांचवा apple ठीक है this is oldest apple this is new apple अभी तू खरीदने के लिए गया तिरे को दो apple वो चाहिए था ठीक है तूने ये दोनो apple दिखा तेको लगा ये new है you will buy these तो तूने फ्रूट वाले को बोला मेरे को ये और ये apple दे दे मतलब ये और ये apple उसने तिरे को चांटा मार दिया उसने बोला साले I am following FIFO method how dare you touch this तेरे को ये और ये ही लेना पड़ेगा ऐसा कभी होता है नहीं ना ऐसा कभी भी नहीं होता तो बोलता सर हो भी तो सकता है नहीं होता फिर भी अगर कोई बोलता है कि हो सकता है then I will continue my story अभी तुमारा एक policy है कि तुमको पुरानी चीज़े ही अच्छी लगती है तुम लोग उस बंदे के पास गए तुमने उसको बोला मेरे को ये सड़े गले आपल देना उसने तेरे को फिर से चाटा बारा उसने बोला सुन I am following FIFO method now तुम तीसरे दिन उसके पास गया तुमको दो एपल चाहिए था जैसे तुम पहुंचा बोलता I have changed my method to weighted average अभी तू क्या करेगा हाँ बोलो मतलब फिर अभी ये पांच एपल को मिला के एक बड़ा एपल बनाऊ और उसको काट के दूँ थोड़ा सा नहीं ना, ओके, so boss these are not physical methods दिमाग में कभी फालतू चीज़े मत लेके हो, मतलब goods भी ऐसा ही बिखता है, ओके, goods कैसा भी बिख सकता है, these are only methods of making your books of accounts सुमको ये चीज़ समझ में आता है ओके, because the way that you have done accounts, accounts has gone in your blood in a wrong way, ओके, so we start to be thinking कि जब भी बेचता होएगा तभी ये वाला goods ही बाहर जाता है ऐसा कुछ नहीं होता, you can sell any goods just for the purpose of valuation, you can follow the method that, सब को समझ में आ गया ना, thank you चलो, now let us start ये तुमारा last question है we are starting away with question number 45 यहाँ पर FIFO method ही है यहाँ पर वो लिख देना dash base stock अपने को 100 units का रखने का है FIFO dash base stock 100 units चलो, सुनो from the following prepared store ledger account, assuming 100 units as base stock, following FIFO method साला transactions, JAN का ही है JAN 1st, receive 500 unit 20, receive 300 24, issued 700 received this much, issued this much received this much, issued this much तो in all 60 transaction है फटा फटा खटा खटा करते हैं यहाँ पर एक ही बार date लिख देना JAN, JAN 1st 500 unit खरीदे at the rate of 20 500 unit खरीदे at the rate of 20 10,000 जब first time करते है divide your stock into two parts base stock 100 units का at the rate of 20, 2000 बाकी 400 unit at the rate of 20 obviously this will become 8,000 बस याद रखना अब तुमारा method जो है ना बॉस, वो FIFO method है ठीक है, your method is FIFO method do not touch base stock unless and until required although I have told you exams के ने शायद वो situation ही नहीं आएगा कभी JAN 10th receive 300 units 300 unit receive हुआ at the rate of 24 7,200 अभी तीन लॉट हो जाएंगे 120, 2000 420, 8,000 324, 7,200 this is your base stock these are your normal stocks use only the normal stock based upon FIFO method ठीक है JAN 15th receive 700 units sorry, issued 700 units तो एक 400 ये और एक 300 ये अपना काम हो जाएगा तो बच जाएगा खाली base stock 122,000 तुम लोग sum कर सकते हो मेरे कहाल से तुमको मेरी कोई जूरत नहीं है I'll just show the question एक मिनट बस तुमारा last day पर कुछ ऐसे आना चाहिए 122,000 422,88,000 एक बाट total मार देना ताकि वी केन ज़स्ट शोव दर फाइनल अमांट और कुछ नहीं है तुमारा पर कुछ नहीं है ठीक है चौल तुमारा पर्ट इस पर्टिक्लार पर्ट इस अल्टोगेधर दन पालना ज़स्ट उपार प्मूनचर मार पर्ट प्रुमारा पर्रट इस प्र्टोगेधर इस दो प्रटिक्ष तुमारा से अना जहीं है प्रटिक्स करें से आना झान इस अना आना जहीं है झाल झाल